Hello Everyone, Aaj Ke इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं alfusin D Tablet के बारे में, जो कि इस दवा का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा पुरुषों में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। पुरुषों का प्रोस्टेट ग्लैंड का बढ़ जाना, इसके अलावा पेशाब से जुड़ी हुई समस्या में अनेकों अनेकों प्रकार की समस्याओं में इसे इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं alfusin D Tablet के बारे में। इसमें जो कॉम्बिनेशन है वह दवा कौन कौन सी समस्याओं में इस दवा को इस्तेमाल करने के लिए डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है, इसके अलावा इस दवा को क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट हो सकता है, किसे नहीं लेना है, क्या सावधानियां रखनी है, यह सभी जानकारी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं alfusin D Tablet, जो कि 15 टैबलेट की पैकिंग होती है, cipla कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है और इसका 15 टैबलेट का पैकिंग 500 के प्राइस में आपको अवेलेबल हो जाता है और इसका प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है। हमने बहुत ही बेसिक डिटेल के बारे में जाना। अब बात करते हैं alfusin D Tablet में क्या क्या कॉम्बिनेशन है। इसमें तो आपको दो तरह के इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन अवेलेबल हो जाता है। पहला कॉम्बिनेशन है अल्फुजोसिन, जो कि एक तरीके का urological alpha one receptor blocker के क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है। इसके साथ ही साथ जो अगला कॉम्बिनेशन है Dutasteride, जो कि ब्लेडर और प्रोस्टेट डिसऑर्डर ड्रग्स के क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है, जो कि एक तरीके का अल्फा रिडक्टिस इनहिबिटर है, जो कि इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हाइपरप्लेजिया के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है। पुरुषों का प्रोस्टेट ग्लैंड का बढ़ जाने की समस्या होती है, उन सभी कंडीशनों में इसे दिया जाता है। इसके अलावा प्रोस्टेट ग्लैंड का और ब्लैडर का जो नेक होता है उसका आकार बढ़ जाने के कारण पेशाब करने में बहुत तरीके की समस्या आने लगती है। पेशाब सही से खुल के नहीं हो पाता है, पेशाब का फ्लो नहीं हो पाता है, पेशाब के वक्त बहुत ज़्यादा दर्द होता है, पेशाब में जलन जैसा महसूस होता है, बार बार पेशाब जाने की समस्या होती है, पेशाब करने में बहुत तरीके का समस्या होता है। इसके अलावा यह दवा ब्लेडर का जो नेक होता है या प्रोस्टेट ग्लैंड का ब्लेडर का जो नेक होता है, उनके वहाँ के आसपास के मसल्स को रिलैक्स करने का काम करता है, जिससे जो भी समस्या क्रिएट होती है वह समस्या में आराम देने का काम करता है और जो भी समस्या होती है वो बहुत जल्दी सॉल्व हो जाती है। तो इन सभी कंडीशनों में इस खास तौर पे alfusin D Tablet का इस्तेमाल किया जाता है। यूरिन इन्फेक्शन की समस्या होती है या यूरिन से जुड़ा हुआ अनेकों प्रकार की समस्या होती है, पेशाब से जुड़ी हुई या प्रोस्टेट ग्लैंड का बहुत ज़्यादा बढ़ जाने की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में इस दवा का इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। यह होता है alfusin D Tablet का इस्तेमाल करने का। बात करें क्या डोज हो सकता है, तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज क्या है, हेल्थ की कंडीशन क्या है, कंडीशन कौन से स्टेज पे है, उस हिसाब से इसका डोज का कंफर्मेशन होता है। इस दवा का डोज का कंफर्मेशन और इस दवा का इस्तेमाल डॉक्टर की देख देख में करें, क्योंकि यह दवा अकेले दी जाने वाली दवा नहीं है। इसके साथ और भी दवाइयों को कंबाइंड करके दिया जाता है, जिससे जो भी आपकी समस्या है वह बहुत जल्दी सॉल्व हो जाए। आप इस दवा का इस्तेमाल खाली पेट ना करें, खाना खाने के बाद ही करें। इन बातों का ज़रूर ध्यान रखिएगा।
बात करें इस दवा का क्या नुकसान हो सकता है, तो पुरुषों में सेक्स की इच्छा का कम होना, इसके अलावा इजुकुलेशन डिसऑर्डर, इसके साथ ही साथ छाती में जकड़न जैसा महसूस होना, मुंह का सूखना, बहुत ज़्यादा नींद आना, भूख ना लगना, पेट में दर्द होना, दस्त की समस्या, इस तरीके के नुकसान देखने को मिलता है। तो आपको ये सूट नहीं करा और अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। बात करें इस दवा को किससे नहीं लेना चाहिए, अगर आपको किसी प्रकार का कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन का कोर्स चल रहा है या आप किसी प्रकार के कोई पेशेंट हैं तो उन सभी कंडीशन में आप इसे इस्तेमाल ना करें और कर रहे हैं तो डॉक्टर की देख देख में करें। तो यही था alfusin D Tablet के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.